Hello everyone, welcome to Deendayal Upadhyay University Gorakhpur. So Gorakhpur Deendayal Upadhyay University में अगर आपने बीएड फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया तो आपका यहाँ पे बहुत बहुत स्वागत है और स्वागत है आपका मेरे वीडियोस में भी और मेरे चैनल पे भी। दोस्तों इस वीडियो यह वीडियो आपकी पहली वीडियो होने वाली है जिसमें हम स्पेशली डिस्कस करेंगे basic points of the BEd first year first semester of DDU Gorakhpur and we would be talking about आपके syllabus के बारे में, आपके सब्जेक्ट्स के बारे में, आपको बुक्स कौन सी पढ़नी है through out all the semester और आपका exam पैटर्न कैसे होता है, थ्योरी पेपर कितने का होता है, इंटरनली आपको कितने मार्क्स मिलते हैं। So we would be talking about all these point in this video. So once again I repeat and I welcome to all of you to my YouTube channel and to the university as well. तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं और हम जानते हैं कि गोरखपुर दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय के फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर में आपके सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं। ओके, तो दोस्तों आपको पहली चीज़ बता दें कि इसमें सेमेस्टर वाइज एग्जाम होता है और फर्स्ट सेमेस्टर में आपको टोटल पाँच सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। इन पाँच सब्जेक्ट्स में चार सब्जेक्ट्स आपका कॉमन है, दो एक सब्जेक्ट आपका ऑप्शनल है। Common subject, it doesn't matter that which stream do you belong, आप साइंस से हो, बायो से हो, एग्रीकल्चर से हो, चाहे किसी भी सेमेस्टर से हो, ये चार सब्जेक्ट्स आपके कॉमन हैं। मतलब गोरखपुर दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले हर एक बीएड फर्स्ट ईयर और फर्स्ट सेमेस्टर के विद्यार्थी को ये चारों सब्जेक्ट्स पढ़ना है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं। एक सब्जेक्ट आपका ऑप्शनल रहेगा जिसके लिए आपको दो विषय, दो सब्जेक्ट्स के ऑप्शन विकल्प दिए रहेंगे। इन दो विषय में से किसी एक विषय का आपको चुनाव करना है। तो वो चार सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं जो कि कॉमन है और आप सभी को पढ़ना है, आइए एक डालते हैं एक नज़र उन चारों विषय पे। तो दोस्तों पहला आपका सब्जेक्ट है, उसकी किताब भी मेरे पास है, वो है फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन, हिंदी में इसको कहते हैं शिक्षा के मूल तत्व। मैं आपको किताब भी दिखाना चाहता हूँ। This is the book which you have to study throughout the semester, right. Book का नाम है फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन, शिक्षा के मूल तत्व, और यह किताब बेस स्पेशली आपके ऊपर देख सकते हैं, इस पे दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय द्वारा लागू यहाँ पे लिखा गया है। तो ये बिल्कुल आपके विश्वविद्यालय के syllabus से मैच करता हुआ ये सब्जेक्ट्स है। तो पहला सब्जेक्ट आपका क्या था, फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन, शिक्षा के मूल तत्व, ठीक है, जिसको सबको पढ़ना है, ये कॉमन सब्जेक्ट है। दोस्तों दूसरा सब्जेक्ट है ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, नॉलेज एंड करिकुलम। मैं एक चीज़ आपको बता दूं, चाहे आप दुनिया के किसी भी विश्वविद्यालय से पढ़ लें, मैं दुनिया की बात नहीं करता मगर इंडिया की बात करूं कि भारत के किसी भी विश्वविद्यालय से अगर आप बीएड कर रहे हो ना, ये सब्जेक्ट्स आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट पढ़ना ही पड़ेगा। वो सब्जेक्ट्स कौन कौन सा है, वो है ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, जो कि DDU first semester के फर्स्ट सेमेस्टर में एक इस सब्जेक्ट्स में ये रखा गया है। तो दूसरा सब्जेक्ट आपका क्या है, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, इंग्लिश में इसको कहते हैं नॉलेज एंड करिकुलम, ठीक है, ये भी कॉमन है आपके लिए। तीसरा आपका कॉमन सब्जेक्ट है बच्चों, वो है चाइल्ड एंड ग्रोइंग अप। कहीं कहीं इसको pedagogy of child of development कहते हैं या फिर कहीं psychology of learning and development, कुछ कुछ नामों से जाना जाता है, लेकिन आपके विश्वविद्यालय गोरखपुर में इसको हम चाइल्ड एंड ग्रोइंग अप कहते हैं, चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, बाल्यावस्था एवं विकास। इसमें मोस्टली आपको क्या पढ़ना है, बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, this subject is my favourite. पता है बड़ा इंटरेस्टिंग, इसमें आपको समझना ये है कि बच्चों का विकास कैसे होता है और उस विकास में वो कैसे रिएक्ट करते हैं। जैसे बाल्यावस्था का बच्चा हुआ, किशोरावस्था का बच्चा हुआ, प्रौढ़ावस्था का बच्चा, इनका रिएक्शन कैसे होता है, इन चीज़ों को कैसे सीखते हैं। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही इंटरेस्टिंग, मज़ेदार सब्जेक्ट है ये, बाल्यावस्था एवं विकास, चाइल्डहुड एवं ग्रोइंग अप। ठीक है, तो ये हो गया आपका तीसरा सब्जेक्ट। बच्चों अगर हम चौथे सब्जेक्ट की बात करें तो चौथा सब्जेक्ट है कंटेम्प्रेरी इंडियन एंड एजुकेशन, समसामयिक भारत और शिक्षा। इसमें आपको क्या पढ़ना है, हमारे भारत में शिक्षा का प्रसार कैसे हुआ, हम जब गुलाम थे, जब हमारे ऊपर ब्रिटिश हुकूमत थी, उस समय शिक्षा व्यवस्था कैसे चलती थी, उस समय शिक्षा में क्या-क्या चीज़ें हुई, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है आपके फोर्थ सब्जेक्ट्स में। वो है समसामयिक भारत और शिक्षा, कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन। ओके, तो ये हो गए वो चार आपके कॉमन सब्जेक्ट जो कि हर एक विद्यार्थी को पढ़ना है। ओके, अब हम बात कर लेते हैं बच्चों ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के बारे में। तो आपका एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है जिसके लिए आपको दो ऑफ सब्जेक्ट्स का ऑप्शन है। इन दो विषय में से किसी एक विषय को आप चूज़ कर सकते हैं और चूज़ करने के लिए कोई ये ज़रूरी नहीं कि आप ये चूज़ करें, जो कि आप जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं वहाँ के मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जिस सब्जेक्ट को चूज़ कर रहे हैं आप उसको कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर वो सब्जेक्ट पढ़ाई जानी चाहिए, इसलिए आपको ज़्यादा हेल्प। बाकी आप उसके अलावा भी चूज़ कर सकते हैं। चलिए, शादियों में पटाखे बज रहे हैं शायद इसलिए पटाखों की आवाज़ आ रही होगी। ओके, तो ये जो सब्जेक्ट्स हैं बच्चों, इस सब्जेक्ट्स के दो ऑप्शन आपके दिएंगे। पहला है इन्वायरमेंट एजुकेशन यानी कि पर्यावरणीय शिक्षा, दूसरा है वैल्यू एंड पीस एजुकेशन यानी कि, अ, शांति शिक्षा के मूल्य, मूल्य और शांति शिक्षा, वैल्यू एंड पीस एजुकेशन, मूल्य एंड शांति शिक्षा। ये दो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं। इन दो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में कोई एक आप ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं, चाहे वो पर्यावरणीय शिक्षा चूज़ कर लें या फिर, अ, वैल्यू एंड पीस एजुकेशन शांति शिक्षा को चूज़ कर लें। तो ओवरऑल अगर हम सब्जेक्ट्स की बात करें तो आपको टोटल पाँच सब्जेक्ट्स पढ़ना है, जिसमें चार सब्जेक्ट्स कॉमन है। अगर उन कॉमन सब्जेक्ट्स को हम एक बार और से रिपीट कर दें, fundamental of education, knowledge and curriculum, childhood and growing up और कंटेम्प्रेरी इंडियन एंड एजुकेशन। अगर हिंदी में बात करें बच्चों तो आपके जो चारों सब्जेक्ट्स हैं वो है शिक्षा के मूल तत्व, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, बाल्यावस्था एवं विकास और समसामयिक भारत और शिक्षा। ये दोनों आपके चार कॉमन सब्जेक्ट्स और दो पर्यावरणीय शिक्षा और शांति शिक्षा, इनमें से कोई एक आपको चूज करना है। ओके, तो ये हो गया दोस्तों पांच आपके विषय के बारे में। अब आइए थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में कि परीक्षा में आपको कितने नंबर का एक्सटर्नल पेपर होता है, टोटल कितने नंबर का पेपर होता है। ठीक है, तो चलिए बच्चों, आपके पांच सब्जेक्ट्स हैं तो आपके टोटल कितने नंबर का पेपर होता है वो 500 नंबर का होता है। आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट बनेगा वो 500 नंबर में बनेगा, लेकिन इन 500 नंबर में दो पार्ट में डिवाइड है। आप जो सेंटर पे एग्जाम देने जाते हैं वो 70 70 70 70 नंबर का पेपर होता है, यानी कि पांचों सब्जेक्ट का आपको 70 मार्क्स का पेपर होगा, एक्सटर्नल पेपर, जो कि आप किसी दूसरे कॉलेज के सेंटर पे जाके एग्जाम देंगे। ठीक है, बाकी 30 नंबर जो बच्चों वो आपको इंटरनल मिलता है, यानी कि आप जिस क्लास में पढ़ रहे हैं उस कॉलेज में आपका परफॉर्मेंस कैसा है, उस कॉलेज में आपका असाइनमेंट कैसे सबमिट है, उस कॉलेज में आपने कितना क्लास लिया, उसके बिहेवियर के हिसाब से कॉलेज वाले आपको पर सब्जेक्ट्स में 30 नंबर देते हैं।
तो इस तरह से 70 नंबर एक्सटर्नल जो आप सेंटर पे जाके देंगे, 30 नंबर आपका इंटरनल जो कि आपको कॉलेज, आपका कॉलेज अपना देगा। तो इस प्रकार से 30 और 70 यानी कि 100 और पांचों सब्जेक्ट्स के 500 नंबर का आपका टोटल फर्स्ट ईयर का पेपर होता है। तो ये हो गई दोस्तों, सॉरी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर होता है। तो बच्चों ये हो गया आपके total first year first semester के सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग बातें, उसके मार्क्स के रिगार्डिंग बातें। अब आपको पहले सब्जेक्ट्स में क्या पढ़ना है, आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि सर हमें पहले सब्जेक्ट्स में क्या पढ़ना है। तो आइए वन बाई वन सब्जेक्ट्स में अगर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन हम इसको अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट वीडियोस। अब हम अगले वीडियो में जब हम पहले सब्जेक्ट्स को डिस्कस कर रहे होंगे, जैसे शिक्षा के मूल तत्व, फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन, मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट एग्जाम्पल दे दूँ वीडियो को खत्म करने से पहले। तो आप इसमें देखेंगे कि इस पूरे सब्जेक्ट्स में आपके कुछ यूनिट्स डिवाइड हैं, ठीक है। 5 यूनिट में आपका टोटल सिलेबस है। अब इस सिलेबस के अंदर जो टॉपिक्स है, जैसे कि पहला टॉपिक है शिक्षा का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ एजुकेशन। एजुकेशन होता क्या है, एजुकेशन के मतलब क्या होता है, एजुकेशन को कैसे लोगों ने परिभाषित किया, एजुकेशन के एम्स क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों को पढ़ना है आपके फर्स्ट यूनिट में। अगर सेकंड यूनिट के बाद शिक्षा के कार्य, the work of education. Third unit है आपको शिक्षा के अभिकरण, ठीक है। फोर्थ यूनिट है विद्यालय एवं अधिगम संगठन के रूप और भारत में शिक्षा की स्थिति समझ। बच्चों ये 5 यूनिट में डिवाइड है और इस 5 यूनिट के अंदर क्या पढ़ना है, हम इसको वन बाई वन देखेंगे, सारे सब्जेक्ट्स को देखेंगे, पूरे सिलेबस को देखेंगे, हम पूरे सेमेस्टर साथ मिलकर पढ़ेंगे। बट हमें उसके लिए क्या चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए, आपका साथ चाहिए, आपका सहयोग चाहिए। तो दोस्तों मेरे पास काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद के बच्चों की, और मैं उम्मीद करता हूँ कि मुझे ये स्ट्रेंथ भी मिलेगी गोरखपुर विश्वविद्यालय, DDU दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय के बच्चे की। तो दोस्तों चैनल से जुड़िए, चैनल से कनेक्टेड रहिए। डिस्क्रिप्शन में एक नए ग्रुप का लिंक मिलेगा, वो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है। उसमें मुझे कुछ लिमिटेड बच्चे चाहिए, कुछ ऐसे बच्चे चाहिए जिनसे हम पर्सनली बात करके उनको गाइड कर सकें, उनसे पढ़ सकें। तो बहुत लिमिटेड लोगों की एक ग्रुप बनाएगी, बनाई जाएगी टेलीग्राम पे, जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ, आप वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। एक बहुत ही लिमिटेड लोग, कम लोग, जो अच्छे पढ़ने वाले लोग हो, क्योंकि हम बिलीव करते हैं क्वालिटी पे, नॉट ऑन द क्वांटिटी. तो हमें वो बच्चे चाहिए जो कि क्वालिटी पे बिलीव करते हैं, जो जिन्हें क्वालिटी चाहिए, तो वो बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप की। बाकी दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी, बाकी आपकी कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप बेशक मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़ के आप मुझे वहाँ से भी पूछ सकते हैं, मैं आपको जो भी मेरी तरफ से हेल्प हो सकेगा मैं वो ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आपको सब्जेक्ट्स, सिलेबस आपको समझ आया होगा, और अगर हाँ तो कमेंट में आप अपनी राय दे के हमें मोटिवेट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में आपके सब्जेक्ट्स के एक्सप्लेनेशन के साथ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन के साथ। बहुत चीज़ें करनी है पूरे सेमेस्टर में। आप सबका स्वागत है, जुड़े रहिए चैनल से। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।